यमन के हुटी विद्रूयों ने एक बार फिर इस्राइल के खिलाफ अपनी ताकत का अनबूना पेश किया हुटी लड़ाकों ने अपनी खतरनाग बैलेस्टिक मिसाइल को सेंट्रल इस्राइल पर दाग दिया यमन से छोड़ी गए इस मिसाइल से इस्राइल में जबरदस्त खलबली मच गई इस्राइली पीम से लेकर सेन ने अधिकारी तक हरकत में आ गए एक बार फिर सवाल उपने लगा कि हुटीों की मिसाइल इसराइल के एरिस पेस में आखिर कैसे घुज गई एक बार फिर यमन के हुटीों ने इसराइल के शक्तिशाली और डिफेंस सिस्टम पर सवाल या निशान खड़े कर दिये हैं इसराइली सेना ने बताया कि यमन से दागी गई सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल ने मत्य इसराइल पर हमला किया जो के खाली इलाके में जागिनी जिससे कोई हतागत नहीं हुआ है आलंकि बताया गया कि मिसाइल अटक का असर इतना जोरदार रहा कि राज़्थानी तेल अवीव में भी अलर्ट साइरल बच गए मैं सेंट्रल इसराइल में लोगों में जान बचानी को लेकर अफरत अफरी मच गई सभी निवासी सेफ सेंटर्स की और भागते हुए देखे गए इस दौरान इलाके में जोरदार विस्पोर्ट सुने गए जिस पर इसराइली सेना ने बताया कि हूती के हमले की जवाबी कारवाई में मिसाइल इंटरसेप्टर लॉंच किये गए मध्धे इसराइल में एक इंटरसेप्टर का मलबा भी मिला था आईडियाफ ने इस दौरान बड़ा दावा करते हुए खुलासा किया कि इसराइल के एरो एयर डिफेंस सिस्टम ने यह अपनी मिसाइल को मार गिराया बतावी यह वही इसराइली सिस्टम है जिसने इरानी हमलों के दौरान भी एहम रोल निभाया था इसे इसराइल का अभिध्य सुरक्षा का वज़ बताया जाता है हलनके ऐसा दावा है कि हुथियों के मिसाइल हमले में यह डिफेंस सिस्टम उस ताकत से काम नहीं कर पाया जिसके लिए यह पहचाना जाता है दरसल इसराइली दावे पर अब तक सवाल होने लगे है क्योंकि गेजएर के पास और तीन अन्य इलाकों में छर्रे गिरे जिम्हें मोदीन, रेहो वोड के पास पाते इी मोदीन ट्रेन स्टेशन भी शामिल है जिससे जाहिर होता है कि इसराइल की एयर डिफेंस सिस्टम इसराइली एर इसपेस के बाहर मिसाईल को मार गिराने में इससफल नहीं रहे जो इस बात की और भी इशारा करता है कि इसराइली डिफेंस सिस्टम हूतियों के हवाई हमलों को पकड़ पाने में कारगर नहीं रहे है ड्रोन हो या फिर मेसाई सभी इसराइली रडार सिस्टम को चक्मा देने में काम्याब रही ये दूसरा मौका है जब इसराइल में यमन के हूती विद्रोईयों ने इसराइल में घुसकर रमला किया हो इसे पहले हूतियों ने अपने ड्रोन से इसराइली राज़तानी तेल अवीब को धहलाया था जहां एक शक्स की जान चली गई थी जबकि कई लोग घायल हुए थे वही हालिया हमले में बताया ज़ा रहा है कि अलर्ट साइरन बजने के बाद सुरक्षत इस्थानों के और भाते समयन और लोग मामुली रूप से घायल हुए बताया ज़ाता है कि राणी हमले के दोरान एर्जो सिस्टम ने दोसों से ज़्यादा मिसाइल और टोनों को इसराइल के आस्मान तक नहीं आने दिया था एरो डिफेंस सिस्टम उप्री वायू मंदल में काम करता है आए ज़ान लेते हैं इसराइल के सबसे उच्छ सरी एरो डिफेंस सिस्टम को यह इसराइल के और किसी भी तरफ से आने वाली मिसाइलों को भी मार सकता है साथी 200 किलो मीटर से अधिक दूरी वाली बैलेस्टिक मिसाइलों को रूपने में भी कारगर है इसकी खूबी यह है कि यह बैलेस्टिक मिसाइलों को वायू मंडल के बाहर भी मार सकता है यह हथियार ले जाने वाली मिसाइलों को भी मार कर गिरा सकता है इतना ही नहीं यह सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों को भी नश्ट कर देगा झाल